Very important, very very important. एक घटना कहीं छोटी सी होती है, एक घटना कहीं छोटी सी होती है और वो छोटी सी घटना बड़ी घटना में कन्वर्ट हो जाती है, बड़े बदलाव में कन्वर्ट हो जाता है। क्या घटना घटती है? घटना घटती है साउथ अफ्रीका में, फर्स्ट क्लास के डब्बे में महात्मा गांधी जी बैठे हुए हैं और उनको धक्के मारकर ट्रेन से फेंक दिया जाता है, ट्रेन से फेंक दिया जाता है। एक छोटी सी घटना हुई और जैसे ही उनको ट्रेन से धक्के मारकर फेंका जाता है, महात्मा गांधी जी के अंदर का जमीर जाग जाता है, अंदर का पावर जाग जाता है। वो जो अपमान हुआ उनका साउथ अफ्रीका में, उससे उनके अंदर एक जागृति आती है, एक अवेयरनेस आती है और वो संकल्प लेते हैं कि जिस तरह से इन लोगों ने आज मुझे धक्के देकर बाहर फेंका है, मैं इन अंग्रेजों को अपने देश में जाकर अपने देश से धक्के मार के निकालूँगा, अपने देश को अंग्रेजों से मुक्त करूँगा, आजादी दिलाऊँगा। घटना क्या घटी? साउथ अफ्रीका में ट्रेन से धक्के मार के गांधी जी को बाहर निकाल दिया। एक छोटी सी घटना, एक मामूली सी घटना, कितना बड़ा क्रांति हो गया, कितना बड़ा आंदोलन छिड़ गया। देश को आजादी दिलाने के बाद ही गांधी जी अहमदाबाद लौटे थे, आप सबको ये बात पता है। नंबर दो, एक छोटी सी घटना हुई थी दोस्तों, एक छोटे से बच्चे के साथ। एक छोटा सा बच्चा जो स्कूल में पढ़ता था, उसके टीचर ने उसको एक पत्र दिया, उससे कहा, बेटा इस पत्र को खोलना मत, ये पत्र अपनी माताजी को जाके घर पर देना, माताजी पढ़ के आपको ये पत्र सुनाएँगी, इसमें क्या लिखा है। बेटा गया, अपनी मम्मी को पत्र देता है, टीचर द्वारा दिया हुआ। मम्मी वो पत्र पढ़ती है और वो पत्र पढ़ के मम्मी बोलती है, बेटा इस लेटर में लिखा है कि तू जीनियस है, तू बहुत जीनियस है, तेरे लिए ये स्कूल नहीं है, तुझे और बड़े स्कूल में डालने की जरूरत है। माता ने ये पत्र पढ़ा, वो पत्र रख दिया कहीं उन्होंने, माता जी ने। अब जो बच्चा था उसको माँ ही पढ़ाना शुरू कर दी, माँ ने ही पढ़ाना शुरू कर दिया। उसको लगने लगा कि वो जीनियस है, वो सबसे अलग है, वो सबसे हटके है। माता जी का देहांत हुआ, ये बच्चा बहुत बड़ा हुआ, ये बच्चा बहुत बड़ा हुआ। इस बच्चे का नाम था Thommas addision, जिसने जिसने बल्ब का आविष्कार किया, जिसने light का आविष्कार किया। और एक दिन उसे घर में वो एक लेटर मिलता है, वो लेटर जो स्कूल से उसे दिया गया था उसकी माँ को देने के लिए, जिस लेटर को माँ ने पढ़ के कहा था कि तेरा बेटा बहुत जीनियस है, तेरे बच्चे के लिए स्कूल नहीं है। जब उस लेटर को वो बच्चा पढ़ता है तो उसमें लिखा था कि तेरा बच्चा mentally ill है, मानसिक दृष्टि से बीमार है, इसे कहीं और स्कूल में दाखिले दाओ दिलाओ, ये स्कूल इसके लिए नहीं है।
माँ ने पढ़ा, बच्चा रोने लगा, ये Thommas addision रोने लगा, उसकी आँखों से आँसू छलक गए। मित्रों, एक छोटी सी घटना हुई थी, स्कूल से लेटर दिया गया था जिसमें लिखा गया था तेरा बच्चा mentally ill है, लेकिन माँ ने क्या किया? माँ ने उस बच्चे को ये नहीं कहा कि बेटा इस लेटर में लिखा है तू mentally ill है, तू कुछ नहीं कर सकता है, तू नालायक है। माँ ने कहा बेटा तू जीनियस है, इसमें लिखा हुआ है, और ये स्कूल तुझे अब नहीं पढ़ा सकता क्योंकि तेरे लेवल की थिंकिंग, तेरे लेवल की स्टडी इनके पास नहीं है। माँ ने तो ये कहा। दोस्तों, वो बेटा कितना जीनियस निकला, कितना महान कार्य करके गया। इसी light में हम लोग जी रहे हैं, इसी आविष्कार में हम लोग जी रहे हैं। अंधेरे में भी जो प्रकाश हो रहा है ये then है Thommas addision की। मित्रों, एक छोटी सी घटना हुई, कितना बड़ा बदलाव जीवन में हुआ, कितना बड़ा आमूलचूल परिवर्तन जीवन में हुआ, जिसका लाभ पूरी दुनिया ले रही है। वो बच्चा जो mentally ill जिसे घोषित कर दिया गया था, उस बच्चे ने इतना बड़ा आविष्कार कर दिया। 9,999 बार असफल होने के बाद 10,000 बार जब उसने प्रयत्न किया तब जाके वो सफल हुआ। दोस्तों, ये है BUTTERFLY EFFECT, ये है BUTTERFLY EFFECT। एक छोटी सी घटना एक बहुत बड़े घटने को अंजाम देती है। एक छोटा सा जीवन में बदलाव बहुत बड़ा बदलाव लेके आती है। दोस्तों, क्या हम भी अपनी छोटी-छोटी आदतों को बदल सकते हैं? क्या हम भी छोटी-छोटी अपनी बुरी आदतों को बदल सकते हैं? अपने खान-पान को बदल सकते हैं, अपने लाइफस्टाइल को बदल सकते हैं, अपने सोच को बदल सकते हैं? क्या हम अपने लाइफस्टाइल को बदल सकते हैं? यदि हम छोटे-छोटे बदलाव लाना आज से ही शुरू कर दें, आज से ही अच्छी आदतें इंस्टॉल करना शुरू कर दें, तो हमारे जीवन में भी आमूल-चूल परिवर्तन होगा, हमारा जीवन भी बदल जाएगा, हमें स्वास्थ्य भी मिलेगा, हम अमीर भी बनेंगे, हमारे रिश्ते भी मजबूत होंगे, हमें सुख भी मिलेगा, शांति भी मिलेगा, आनंद भी मिलेगा, हम इतिहास भी बनाएँगे और दूसरों के जीवन में उजाला भी कर सकते हैं। जरूरत यही है कि जिस तरह से गांधी जी को ट्रेन से उठाकर फेंका गया, उनको एक चोट लगी और उस चोट को उन्होंने सकारात्मक दृष्टि से लिया, उनके भीतर का पावर जगा, उन्होंने संकल्प किया और उसको पूरा किया, आजादी मिली। एक छोटी सी घटना Thommas addision के साथ हुई, mentally ill करार घोषित कर दिया गया, लेकिन माँ ने बेटे से कहा बेटा तू जीनियस है, तू जीनियस है, और वो बच्चा जीनियस बनकर दिखा दिया। दोस्तों, ग्राहम बेल की स्टोरी आप सबको पता होगी। ग्राहम बेल को अपनी प्रेमिका से बात करना था, वो बात नहीं कर पाते थे, तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, टेलीफोन का आविष्कार कर दिया। दोस्तों, टेलीफोन का आविष्कार कर दिया। जॉन राइट बंधुओं ने चिड़िया उड़ते हुए देखा, उड़ते हुए पंछी को देखा और उनके मन में ख्याल आया कि क्या कोई ऐसी चीज बनाई जा सकती है जिसमें इंसान बैठकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहुत ही जल्दी पहुँच सके, ट्रेन से भी जल्दी, बैलगाड़ी से भी जल्दी, बाइक से भी जल्दी, बस से भी जल्दी पहुँच सकता है। यस, पहुँच सकता है। इसीलिए आविष्कार हुआ। उड़ता हुआ चिड़िया अगर वो नहीं देखते तो उनके मन में संकल्पना भी नहीं आती कि हम Airoplane का आविष्कार कर सकते हैं। उड़ते हुए चिड़िया को देख के Airoplane का जो आविष्कार हुआ, ये भी BUTTERFLY EFFECT ही है दोस्तों।
जो भी घटनाएँ, छोटी से छोटी घटना बड़ी से बड़ी घटना में परिवर्तित हो जाती है। How a small change would lead into bigger impact. एक छोटा सा बदलाव बहुत बड़ा इंपैक्ट लेकर आता है हमारे जीवन में। हम सब सुबह उठते हैं, मेडिटेशन करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं, अनकंडीशनल फॉरगिवनेस, अनकंडीशनल लव करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, प्राणायाम करते हैं, लॉफिंग करते हैं, डांसिंग करते हैं, शेयरिंग करते हैं, रीडिंग करते हैं, हम अपने प्लानिंग करते हैं, गोल को सेट करते हैं, उसको विजुअलाइज कर रहे हैं रोज रोज। हमारे जीवन में बदलाव हो रहा है कि नहीं हो रहा है? 48 डेज हो गया, निश्चित रूप से बदलाव हो रहा है। क्या कर रहे हैं? पहले जो थे हम वो नहीं रहे अब। अब हमारे अंदर बदलाव आ रहा है, हमारे विचार बदल गए, हमारी लाइफस्टाइल बदल गई, हमें सुख शांति मिलने लगी, हमें आनंद आने लगा। क्या किया आपने? थोड़ा सा बदलाव किया, थोड़ा जल्दी उठ रहे हो, जरा जल्दी उठ रहे हो, लोगों से दो घंटा पहले उठ रहे हो, और लोगों से दो घंटा पहले उठ रहे हो तो साल में आपको चार से पांच महीने आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। आप जब लोग सो के उठते हैं उससे पहले आपके आधा से ज्यादा काम हो जाते हैं। ये क्या है? ये बटरफ्लाई इफेक्ट है दोस्तों, ये बटरफ्लाई इफेक्ट है दोस्तों।